जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का उत्कर्ष एकेडमी खिलचीपुर के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। इस वीडियो में हम लोग Delhi Police Constable परीक्षा 2023 के लिए reasoning के previous year paper के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। प्यारे साथियों, 9/12/2020 तीसरी शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन reasoning के पूछे गए थे सारे इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आपको मैं बता दूं, आपकी परीक्षा तिथि 14 नवंबर, आप सभी जानते हैं एग्जाम आने वाले हैं। और उसके बाद आपको बता दें कि reasoning के पूरे 25 क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, जो इसी प्रकार के लेवल के साथ ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए एक भी क्वेश्चन बिना स्किप किए मेरे साथ आपको लास्ट तक बने रहना है। और इस क्लास का pdf आप डेली हमारे telegram से डाउनलोड कर सकते हैं। telegram का लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज का पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो क्वेश्चन मार्क की जगह आ सकती है। यानी कि यहाँ पर ये क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या संख्या है। तो जब भी इस प्रकार का पैटर्न आपको दिखे तो इसमें जो बड़ा नंबर होता है, कहीं ना कहीं बड़े-बड़े जो नंबर होते हैं वो कहीं ना कहीं छोटे नंबरों से मिलकर बनते हैं। जैसे यहाँ पर 19 आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, पहले कॉलम में 19, ये 19 6 और 3 से किस प्रकार बन सकता है, तो 6 का गुणा अगर हम 3 से करें और अगर उसमें 1 जोड़ें, छह त्रि अठारह और एक कितना बन जाएगा 19। मतलब इन दोनों का मल्टीप्लाई करके एक जोड़ने से बीच वाला बन रहा है। इसी प्रकार अगर हम 12 का गुणा 4 से करेंगे तो 12 गुणा 4 करके और एक जोड़ेंगे तो बारह चौको अड़तालीस और एक कितना हो जाएगा 49। क्लियर। इसी प्रकार हम 21 का गुणा किससे करें और एक जोड़ने पर कितना बनेगा 85। तो आप यहाँ से डायरेक्ट ऑप्शन उठा सकते हैं। यानी मैं लेकर देखूं अगर यहाँ पर 4, तो प्यारे साथियों हम क्या करेंगे, 21 का मल्टीप्लाई 4 से करेंगे तो 84 बनेगा और 84 में अगर एक जोड़ दिया जाए तो कितना बनेगा 85। तो हमारा यहाँ पर क्या आना चाहिए, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर 4, यानी ऑप्शन नंबर 4 ही इसका करेक्ट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास, वह विकल्प आकृति चुने जो तीसरी आकृति से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी आकृति पहली आकृति से संबंधित है। मतलब प्रश्न आकृतियों में हमें क्या करना है, जैसे पहली आकृति से दूसरी आकृति बनी है उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए तीसरी आकृति से चौथी बनेगी, तो वो चार ऑप्शन में से क्या होगा। तो प्यारे साथियों पहली आकृति से दूसरी आकृति किस प्रकार बनी, मैं आपको बता दूं, ये जो ऊपर के दोनों डिजाइन थे वृत्ताकार, ये तो नीचे आके जुड़ गए और नीचे वाला जो डिजाइन था ये ऊपर चला जाता है, मतलब उल्टी हो जाती है पहली आकृति दूसरी आकृति में जाकर उल्टी हो जाती है। तो इसी प्रकार ये जो दूसरी आकृति है मतलब तीसरी आकृति चौथी में जाकर उल्टी हो जाएगी, तो ये कैसे दिखेगी, तो आप देखिएगा ऑप्शन नंबर 2। ऑप्शन नंबर 2 में ये दोनों आपको ये चतुर्भुज जो दिखाई दे रहा है ये नीचे आ जाएंगे और ये जो आपको दीपक की तरह दिखाई दे रहा है ये उल्टा हो जाएगा और ऊपर चला जाएगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर बनेगा।
क्वेश्चन नंबर तीन, उस वेन आरेख का चयन कीजिए जो निम्नांकित वर्गों के मध्य संबंध का सर्वश्रेष्ठ चित्रण करता है। यानी कागज, शिल्प और कला, इनके बीच में डायग्राम के माध्यम से कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि शिल्प और कला, तो आप सभी जानते हैं शिल्प और कला, शिल्प और कला के लिए कागज का प्रयोग किया जाता है। तो हम लोग कैसे बनाएंगे यहाँ पर, कुछ शिल्प क्या हो जाएंगे, कला, ठीक है ना। शिल्प का एक डायग्राम होगा जो याद रखिएगा, कला के साथ क्या रखेगा, कुछ कुछ कला में क्या होता है, शिल्प का प्रयोग होता है, तो एक डायग्राम कला का होगा। और इन दोनों के लिए ही क्या किसका उपयोग किया जाता है, कागज का, ठीक है ना। तो यहाँ पर कागज का एक डायग्राम इस प्रकार से बनेगा। तो ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है उस विकल्प आकृति का चयन कीजिए जो दी गई आकृति में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी और पैटर्न को पूर्ण करेगी। तो प्रश्न आकृति के पैटर्न को पूरा करने के लिए आप कैसे करोगे, यहाँ से अगर हम इसको इधर मिला दें तो एक डिजाइन तो इस प्रकार बनेगी यहाँ पर, और ये डैश डैश की एक डिजाइन इस प्रकार यहाँ आएगी, और यहाँ आप समझ सकते हैं एक वृत्त यहाँ पर भी आएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री अगर हम देखेंगे तो ये पूरी डिजाइन यहाँ अगर लगा दी जाए तो इस प्रश्न आकृति को क्या कर देगी, पैटर्न को पूरा कर देगी। अगला क्वेश्चन, यदि दर्पण को दी गई आकृति के दाईं ओर रखा जाए तो दर्पण में निर्मित सही प्रतिबिंब का चयन कीजिए। मतलब हमें यहाँ पर अगर दर्पण को यहाँ रख दिया जाए तो इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसा बनेगा, हमें चार ऑप्शन में से यहाँ पर चूज करना है। तो प्यारे साथियों, दर्पण प्रतिबिंब जो बनेगा इस आकृति का, ये इधर जिधर दर्पण रखा उसके दूसरी साइड बनेगा, और दर्पण में पहले वो दिखाई देगा जो दर्पण के निकट है, और उसके बाद जो लेफ्ट साइड है वो राइट साइड चला जाएगा, मतलब बायां साइड दायां हो जाएगा और दायां साइड बायां हो जाएगा। तो यहाँ पर पहले क्या दिखाई देगा, ये वाला, ये हिस्सा इसका दिखाई देगा, और यहाँ पर दर्पण प्रतिबिंब पहले किसका बनेगा, एस का, बायां दायां हो जाएगा, फिर बनेगा यू का, और उसके बाद किसका बनेगा, एच का बनेगा और टी का। तो आप ऑप्शन जब देखेंगे तो एक चीज देखकर ही आप समझ सकते हैं। ऑप्शन नंबर दो देखिएगा आप लोगों को दिखाई दे रहा है। उसके बाद इसके ऊपर डायग्राम किसका जाएगा, ये टी एच ए टी, और इनका जो दर्पण प्रतिबिंब बनेगा तो ये ऐसे ही दिखाई देंगे। और उसके बाद ये जो आपको लास्ट में ऊपर ही ऊपर वाला ऊपर दिखाई दे रहा है, और इसका दर्पण प्रतिबिंब आप देख सकते हैं, पहले एस का दर्पण प्रतिबिंब लेफ्ट का राइट दिखाई दे रहा है, फिर आई का, फिर एच का और टी का। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर छः, एक कागज को निम्नानुसार मोड़ा और काटा गया है, इस कागज को खोलने पर यह कैसा दिखाई देगा? प्यारे साथियों, यहाँ पर हो क्या रहा है, ये जो एक खाली कागज था, पहली मतलब प्रश्न आकृति में ये पहला जो आकृति ऐसा दिखा था, ये खाली कागज था और बीच में डैश डैश लगा, मतलब इसे बीच में से लेफ्ट साइड से राइट की ओर ऊपर मोड़ दिया तो दूसरी आकृति में ये इस प्रकार का दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब दूसरी आकृति को भी क्या करा इसने, बीचों बीच से ऊपर से नीचे मोड़ दिया तो ये तीसरी आकृति में इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। अब इसे खोला जाएगा तो ये कैसा दिखाई देगा, क्वेश्चन ने ऐसा पूछा है। तो जब इसे खोला जाएगा तो लास्ट टाइम इसे जिधर मोड़ा गया था पुनः इसका दर्पण प्रतिबिंब उधर बनेगा, मतलब पहले उधर खुलेगा। तो यहाँ पर क्या करना, ऊपर पहले खुलेगा, ये नीचे मोड़ा था तो पहले ऊपर खुलेगा। तो ये जो आकृतियां आपको दिखाई दे रही हैं इनके दर्पण प्रतिबिंब ऊपर बनेंगे। तो तीर का दर्पण प्रतिबिंब यहाँ पहले बनेगा और उसके बाद ये जो तीर ऊपर जा रहा है किधर आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। और उस प्रकार से अगर बात करें, ये त्रिभुज आपको जो छायांकित दिखाई दे रहा है, सीधा दिखाई दे रहा है, तो आपको एक ऐसा दिखाई देगा उल्टा, ऊपर में उल्टा दिखाई देगा। तो आप ऑप्शन नंबर चार को जब देखेंगे तो आपको ये सारी चीजें मिल जाएंगी। पुनः यहाँ पर जैसा दिखाई दे रहा है इनको किधर खोलेंगे हम, राइट साइड से लेफ्ट की ओर, क्योंकि ये लास्ट टाइम लेफ्ट से राइट में मोड़ा गया था तो ये इधर खुलेगा, तो आपको फिर इनका दर्पण प्रतिबिंब इधर दिखाई देगा, तो ये तीर इधर बन जाएगा और ये इस प्रकार का वृत्त। तो आप देखिएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास है, नीचे खुला हुआ पासा दिया गया है, फलक तीन और चार पर अंकित संख्याओं में उनके विपरीत फलकों पर अंकित संख्याएं जोड़े जाने पर प्राप्त कुल योग ज्ञात करें। तो जब कभी हमें खुला पासा दिया जाता है तो खुले पासे में होता क्या है, हर तीसरी सतह एक दूसरे की विपरीत होती है। जैसे दो से काउंट करें तो तीसरी सतह क्या बनेगी, एक दो तीन यानी चार, दो का अपोजिट चार हो जाएगा और एक का अपोजिट तीसरी सतह क्या हो जाएगा, पाँच। तो यहाँ लिख सकते हैं दो का अपोजिट चार हो जाएगा और एक का अपोजिट क्या हो जाएगा, पाँच, और बची हुई दो सतह भी एक दूसरे की विपरीत हो जाएगी, मतलब तीन का विपरीत क्या हो जाएगा, छः। अब क्वेश्चन ने ये बोला कि तीन और चार पर अंकित संख्याओं में उनके विपरीत फलकों पर अंकित संख्याएं जोड़े जाने पर, तो एक तो तीन में चार को जोड़ना है और इनका जो विपरीत था उसे भी जोड़ना है। तो तीन का विपरीत क्या था, छः था, तो इसे भी जोड़ा जाए। उसके बाद चार का विपरीत क्या था, दो था, तो इसे भी जोड़ा जाए, तो ये योगफल कितना बनेगा, ऐसा क्वेश्चन ने पूछा है। तो यहाँ पर चार तीन सात, सात दो होता है नौ, छः कितना पंद्रह, तो जो योग बनेगा ये कितना बनेगा, पंद्रह। ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर आठ, उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है और घुमाने की अनुमति नहीं है। तो प्रश्न आकृति में जो आकृति आपको दिखाई दे रही है बिना घुमाए किस उत्तर आकृति में दिखाई देगी, तो आप देखिएगा सीधा ऑप्शन नंबर तीन, यानी ऑप्शन नंबर तीन में अगर हम बात करें तो ये आकृति बिना घुमाए ऐसी की ऐसी ही हमें दिखाई देगी। आप देखिएगा यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो ये यहाँ पर इस प्रकार से दिखाई दे रही है और ये इस प्रकार का एक लाइन भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है और यहाँ से घूमकर इस प्रकार भी जा रही है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर तीन में प्रश्न आकृति बिना घुमाए हमें देखने को मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर नौ हमारे पास है, उस विकल्प आकृति का चयन कीजिए जो दी गई आकृति में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी और पैटर्न को पूर्ण करेगी। तो इसमें क्या होगा मैं आपको बता दूं, आमने सामने की एक जैसी दिखाई दे रही है, यहाँ पर जो आपको डिजाइनें दिखाई दे रही है ये आमने सामने एक जैसी दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर ये जो डिजाइन है जहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगी वो डिजाइन इसके सामने वाली डिजाइन के जैसा दिखेगी। तो आप देखिए ऐसी की ऐसी डिजाइन आपको ऑप्शन नंबर चार में दिखाई दे रही है और ये एक लाइन यहाँ से इस प्रकार यहाँ पर आके जुड़ जाएगा। तो आप ऑप्शन नंबर चार को जब यहाँ रख के देखोगे तो ये सामने की डिजाइन जैसी दिखेगी, ठीक है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस, निम्नांकित चार आकृतियों में से तीन में एक निश्चित प्रकार की समानता है, मतलब तीन आकृतियां एक निश्चित प्रकार से समान है और एक भिन्न है यानी असंगत है, और उस असंगत आकृति का हमें क्या करना है, चयन करना है। तो ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर तीन और ऑप्शन नंबर चार, अगर इन चार तीनों ऑप्शन में देखा जाए तो बंद आकृति आपको दिखाई दे रही है, ठीक है ना। और ऑप्शन नंबर दो की अगर बात करें तो इसमें बंद नहीं है, ये आकृति जो है ये सब तरह से बंद नहीं है, इसलिए ये असमान हो जाएगी यानी असंगत। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वह विकल्प आकृति चुने जो तीसरी आकृति से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी आकृति पहली आकृति से संबंधित है। मतलब पहली आकृति से दूसरी आकृति जिस प्रकार से संबंधित है उसी प्रकार क्या हो जाएगा, तीसरी आकृति से चौथी संबंधित रहेगी। तो आप समझो यहाँ पर ये जो वृत्त था, ये जो वृत्त था बाहर आपको दिखाई दे रहा है, इधर राइट साइड आ जाता है, मतलब राइट साइड था तो लेफ्ट साइड आ जाता है और लेफ्ट वाला ये डिजाइन इधर राइट साइड आ जाता है। ये बात आपको समझ आ रही होगी। और जो आप लोगों को ये छायांकित भाग दिखाई दे रहा था ये इस वृत्त वाली आकृति के अंदर चला जाता है, लेकिन ये सफेद हो जाता है। तो अपन तीसरी से चौथी आकृति में अगर देखा जाए, तीसरी से चौथी आकृति में देखा जाए तो जो बोल्ड यानी छायांकित भाग दिखाई दे रहा ब्लैक कलर का, ये इधर आकर क्या हो जाएगा, ये अंदर चला जाएगा और ये कैसा हो जाएगा, सफेद हो जाएगा। और ये किसके अंदर चला जाएगा, तो आप पीछे जब देखेंगे तो इस ब्लैक वाली आकृति के अंदर, ये ब्लैक वाली आकृति वृत्त के अंदर चली गई थी, तो ये किसके अंदर चला जाएगा, त्रिभुज के अंदर।
त्रिभुज के अंदर सफेद क्या चला जाएगा, स्टार टाइप। तो ऑप्शन नंबर एक को जब देखेंगे तो त्रिभुज के अंदर एक स्टार दिखाई दे रहा है और यहाँ पर जो ये तीर था इसमें से एक तीर गायब होकर एक ही रह गया था। तो यहाँ पर जो ये डिजाइन आपको दिखाई दे रही है एक और, ये इसकी एक डिजाइन गायब होकर एक ही रह जाएगी। तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट बनेगा। क्वेश्चन नंबर बारह हमारे पास उस वेन आरेख का चयन कीजिए जो निम्नांकित वर्गों के मध्य संबंध का सर्वश्रेष्ठ चित्रण करता है। तो प्यारे साथियों, सूचना, समाचार और इतिहास, इन तीनों शब्दों के मध्य में कौन सा डायग्राम सही तरीके से संबंध बताएगा? तो आप ये समझो, जो समाचार होते हैं, एक डायग्राम तो हमें बनाना पड़ेगा समाचार का। जो समाचार होते हैं वो कुछ कुछ के केस में इतिहास की जानकारी भी देते हैं, और ये दोनों ही याद रखिएगा, इतिहास और समाचार दोनों ही सूचना का एक हिस्सा बन जाता है। तो बाहर वाला डायग्राम क्या जाएगा, सूचना आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह हमारे पास है, निम्नांकित चार आकृतियों में से तीन में एक निश्चित प्रकार की समानता है और एक असंगत है, उस असंगत आकृति का चयन कीजिए। तो प्यारे साथियों, ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर तीन और एक ऑप्शन नंबर चार, इनमें क्या करता है ये कि जो पहली आकृति है इनमें दूसरी आकृति पहली आकृति का जल प्रतिबिंब है, मतलब उल्टा, ठीक है ना। और यहाँ पर जो पहली आकृति है यानी पहला जो ऑप्शन है इसमें जल प्रतिबिंब नहीं है, इसलिए यह भिन्न हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह हमारे पास उस विकल्प का चयन कीजिए जिसका तीसरे शब्द से वही संबंध है जो दूसरे शब्द का पहले शब्द है, मतलब नियम विरुद्ध, इसका संबंध अपचारी से है तो किशोर का संबंध किससे हो जाएगा? तो आपको यह समझना पड़ेगा कि नियम विरुद्ध का संबंध अपचारी से कैसे। तो याद रखिएगा, अपचारी का अर्थ है नियम विरुद्ध काम करने की प्रवृत्ति। अपचारी का अर्थ है ये इधर वाला, मतलब पहले वाला दूसरे वाले का अर्थ है, तो इधर चौथे वाले का अर्थ तीसरा हो जाएगा। मतलब याद रखिएगा, बलोचित का अर्थ बल, बाल सुलभ व्यवहार प्रदर्शित करना है, ठीक है ना। बाल मतलब किशोर कहते हैं जिसे, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बालोचित। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा लीप वर्ष नहीं है? तो लीप वर्ष कैसे पता करते हैं? किसी भी वर्ष के अंतिम दो अंक में अगर चार का भाग दिया जाए और भाग अगर पूरा पूरा चला जाता है तो वो लीप वर्ष होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो सन 2000 के अंतिम दो अंक दो डबल जीरो है और इसमें चार का भाग पूरा पूरा जा रहा है, और यहाँ पर छियानवे में चार का भाग पूरा पूरा जा रहा है और जीरो चार में भी चार का भाग पूरा पूरा जा रहा है, लेकिन जीरो और छह जो आपको दिखाई दे रहा है अंत में ऑप्शन नंबर एक के, इसमें चार का भाग नहीं जा रहा है, इसलिए एक नंबर का ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह हमारे पास है, निम्नलिखित चार शब्दों में से तीन में एक निश्चित प्रकार की समानता है और एक असंगत है, उस असंगत विकल्प का चयन करना। तो प्यारे साथियों याद रखिएगा इसमें क्या होगा, ये दराज शब्द को छोड़कर जो कार्टन, कीट और थैला दिया गया है, इन तीनों का उपयोग किसमें किया जाता है, वस्तुओं को पैक करने और ढोने में किया जाता है, इसलिए दराज शब्द क्या हो जाएगा, असंगत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर सत्रह, वह विकल्प चुने जिसमें दोनों संख्याओं के बीच वही संबंध है जो दिए गए संख्या युग्म की संख्याओं के बीच हैं, यानी चौदह और पैंतालीस में जो संबंध है वैसा ही संबंध इन चार ऑप्शन में से किस में होगा। तो चौदह से पैंतालीस कैसे बनता है, अगर मैं यहाँ पर चौदह का गुणा तीन से करें तो चौदह तीन बयालीस बनता है, और बयालीस में अगर हम तीन जोड़ें तो कितना हो जाएगा यहाँ पर पैंतालीस हो जाएगा। उसी प्रकार तीन गुना करके तीन गुना करके तीन जोड़ने पर किसमें दूसरी संख्या बनेगी, वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये देखिए ऑप्शन नंबर चार यानी सत्रह को, सत्रह का अगर हम तीन गुना करेंगे तो सत्रह तीन इक्यावन बनेगा, और इक्यावन में यदि हम तीन जोड़ेंगे तो कितना बनेगा, चौवन, और यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four. Question number अठारह में उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है और घूर्णन की अनुमति है, मतलब भले ही घुमाकर इसे किस उत्तर आकृति में यह प्रश्न आकृति देखी जा सकती है ऐसी की ऐसी। तो आप देखिएगा ऑप्शन नंबर तीन में, यहां से अगर मैं बात करूं तो ये आपको ये कर्व लाइन दिखाई दे रही है और इसमें एक खड़ी लाइन है तो ये यहाँ पर दिखाई दे, तो घुमाकर आप लोग ऑप्शन नंबर तीन में प्रश्न आकृति को प्राप्त कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, यदि एक कूट भाषा में कंप्यूटर को O C P M T U R E लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में कौन सा विकल्प O H K C Y E लिखा जाएगा। तो देखो कंप्यूटर को ये किस अकॉर्डिंग लिखा गया, ओ और सी का स्थान आपस में बदल दिया तो सी ओ की जगह इसने ओ सी बनाया, इसी प्रकार एम पी की जगह इसने पी एम बनाया और यहाँ पर फिर से इन दोनों के स्थान बनाकर बदलकर टी यू कर दिया और उसके बाद में ई आर का स्थान बदलकर आर ई कर दिया। तो यहाँ पर भी इन दो दो का स्थान हम लोग आपस में क्या कर देंगे, बदल देंगे। तो एच की जगह ओ आ जाएगा और ओ की जगह एच आ जाएगा, तो एच ओ, फिर के सी से क्या बनेगा, सी के बनेगा, और उसके बाद में ई वाई ई से क्या बन जाएगा, ई वाई बन जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन, एच ओ सी के और ई वाई आपको ऑप्शन नंबर थ्री में ऐसा ही मिल जाएगा।
अगर क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें, एक ही पासे की दो भिन्न भिन्न स्थितियां दर्शाई गई है जिसके छह फलकों में से प्रत्येक पर yes, no, if, it, in और इज में से कोई ना कोई शब्द अंकित है और यस वाले फलक के अपोजिट हमें बताना है क्या होगा। तो आपको किन्हीं भी दो पासा की स्थितियां अगर दर्शाई गई हैं तो उनमें कॉमन सतह आपको देखना है। तो प्यारे साथियों, यहाँ पर जो हमारा पासा नंबर एक है इसमें भी यस दिखाई दे रहा है कॉमन और दो में भी यस दिखाई दे रहा है। तो जब एक सतह कॉमन होती है तो हमें क्या करना पड़ता है, घड़ी की दिशा वाला रूल यहाँ पर लगाना होता है। मतलब पहले पासे में भी यस से घड़ी की दिशा में जाएंगे तो इफ मिलेगा और दूसरे पासे में घड़ी की दिशा में जाएंगे यस से तो हमें क्या मिलेगा, इट मिलेगा। इसी प्रकार इफ से फिर पहले पासे में घड़ी की दिशा में जाएंगे तो नो मिलेगा और यहाँ पर इट से घड़ी की दिशा में जाएंगे तो क्या मिलेगा, इज मिलेगा। तो इस प्रकार से चार सतह एक दूसरे के अपोजिट हो गई। अब बची हुई दो सतह और, जिसमें एक तो यस बच गया और यहाँ पर अपोजिट आने के लिए क्या बच गया, तो यस हो गया, यहाँ पर नो भी हो चुका है, इफ इफ अभी भी हो चुका है यहाँ पर फर्स्ट में और इट भी हो चुका है, इन अभी यहाँ पर नहीं हुआ। तो यस का अपोजिट क्या बच जाएगा, इन, और यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, वह आकृति चुने जो निम्नलिखित आकृति श्रृंखला में अगले स्थान पर आएगी। आकृतियों की एक सीरीज चल रही है तो इसमें यहाँ पर अगली आकृति क्या आएगी, तो देखो पहली आकृति से आप देखिए दूसरी आकृति में घड़ी की दिशा में यानी कि वामावर्त दिशा में क्या हो रहा है, इन सभी डिजाइनों को ऐसा का ऐसे घुमा दिया और इसी प्रकार दूसरी से तीसरी में फिर से वामावर्त दिशा में यानी घड़ी की दिशा में इनको क्या कर दिया गया, ऐसा का ऐसा ही नब्बे डिग्री घुमा दिया गया। क्लियर ना? तो इन सभी आकृतियों को पुनः ऐसा का ऐसा ही नब्बे डिग्री वापस घड़ी की दिशा में जब हम घुमाएंगे तो हमें कौन सा ऑप्शन नंबर प्राप्त होगा, ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर दो के जैसी आकृति हमें प्राप्त होगी। क्वेश्चन नंबर बाईस, दिए गए समीकरण को संतुलित करने के लिए किन दो चिन्हों को परस्पर बदला जाना चाहिए। तो इस क्वेश्चन को ऑप्शन से किया जाता है, मतलब ये समीकरण संतुलित हो जाए इसके लिए किन दो चिन्हों को परस्पर आपस में बदलना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर अगर एक को उठाएं, मतलब भाग और गुणा को हम आपस में बदल दें, तो नया समीकरण क्या बनेगा, तीन माइनस छत्तीस, और गुणा की जगह हमें लगाना है भाग का चिन्ह और लिखना है नौ, और भाग की जगह क्या यूज करेंगे हम, मल्टीप्लाई का, फिर तीन लिखेंगे और प्लस में बारह और उसके बाद क्या है यहाँ पर बराबर में तीन आना चाहिए। तो इसे बोडमास रूल के अकॉर्डिंग सॉल्व किया जाता है। तो पहले यहाँ पर किसकी बारी आएगी सॉल्व करने की, भाग की, तो नौ चुक छत्तीस हो जाएगा और यहाँ चार का गुणा तीन से होगा तो बारह हो जाएगा, तो तीन माइनस बारह और यहाँ पर प्लस का बारह बराबर में कितना आना चाहिए, तीन।
और प्लस बारह माइनस बारह ये जीरो बच जाएगा और बराबर में क्या बच जाएगा, तीन, और तीन के बराबर तीन आकर ये समीकरण संतुलित हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर हम लोग मान लेंगे। क्वेश्चन नंबर तेईस, हमारे पास एक निश्चित कूट भाषा में चार्ट को ट्रेज के रूप में लिखा जाता है और क्लोज को किस अकॉर्डिंग लिखा जाता है, E S O C L के रूप में लिखा जाता है। तो उसी कूट भाषा में वर्ल्ड को कैसे लिखा जाएगा, तो हमें यह समझना पड़ेगा कि यहाँ पर जो चार्ट को लिखा गया ये किस प्रकार से लिखा गया, क्या लिखा गया, इसे टी आर ए और सी एच के रूप में लिखा गया। और इसी प्रकार यहाँ पर हमें यह समझना पड़ेगा कि जो क्लोज है, इस क्लोज को जो लिखा गया ई एस और उसके बाद में ओ सी एल, ये किस प्रकार लिखा गया। तो ये शब्दों के स्थान बदल दिए गए, मतलब जैसे इस शब्द में ये पहला स्थान पे था, ये दूसरे पर, तीसरे पर, चौथे पर और ये पांचवें पर था। तो इन्हें कैसे लिख दिया, पहले पांचवें नंबर का शब्द लिखा, फिर चार का लिखा और फिर तीन नंबर का लिखा, उसके बाद में फिर एक नंबर का शब्द यहाँ पर लिख दिया और फिर उसने क्या करा, दो नंबर का शब्द यहाँ पर लिखा। इसी प्रकार एक, दो, तीन, चार और पाँच, इनको भी इसी प्रकार से अगर लिखा गया तो हम वर्ल्ड को भी ऐसा ही लिख देंगे। यानी पहले पाँच लिखा, चार लिखा, फिर तीन नंबर का शब्द लिखा, फिर यहाँ पर क्या करा, एक नंबर का लिखा, फिर दो का लिखा। इसी प्रकार हमें क्या करना है, वर्ल्ड को भी लिख देना, W O R L D. तो यहाँ पर ये पहला शब्द है, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा। तो हमें पहले पांचवा लिखना पड़ेगा, फिर चौथा, फिर तीसरा। तो पाँच चार तीन तो ऐसे ही लिखना पड़ेगा, फिर पहला लिखेंगे फिर दूसरा। तो यहाँ से अक्षर उठा लो। अब पांच नंबर पर डी था, उसके बाद चार नंबर पर एल था और तीन नंबर पर क्या था, यहाँ पर आर था, और दो नंबर पर क्या था, ओ आ, मतलब एक नंबर का लिखना है हमें। तो यहाँ पर एक नंबर पर क्या दिया है आप लोगों को, तो एक नंबर पर हमें क्या दिया है, डब्ल्यू, और दो नंबर का लिखेंगे यहाँ पर ओ। तो D L R W O, D L R W O option number दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस में वह विकल्प चुने जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कर सकता है। यहाँ पर एक सीरीज आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर इस सीरीज में क्या आएगा, तो यहाँ पर ये याद रखिएगा जो सीरीज का पैटर्न आपको दिखाई दे रहा है ये मिक्स्ड सीरीज है। मिक्स्ड सीरीज का मतलब ये कि इसमें दो सीरीज को कंबाइंड किया गया। तो ये कैसे कंबाइंड किया गया, या दो से शुरू करके एक छोड़कर एक इक्यानवे बना और इक्यानवे से सीधा एक सौ छिहत्तर बनाया और एक सौ छिहत्तर से हमारा डायरेक्ट उत्तर बनेगा। तो ये कैसे बनाया, दो से आप समझिएगा इक्यानवे, हम लिख लेते हैं, दो को लिखा फिर इक्यानवे को और उसके बाद में यहाँ पर इसने बनाया एक सौ छिहत्तर को, और आगे हमारा आंसर क्या आएगा यहाँ पर हम बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि दो में कितना जोड़े कि इक्यानवे बन जाएगा, तो इसने याद रखिएगा नेवासी यहाँ पर जोड़ा है।
और इक्यानवे में कितना जोड़े कि एक सौ छिहत्तर बन जाएगा, तो इसने यहाँ पर पिचासी जोड़ा है, मतलब नेवासी जोड़ा है तो चार कम करके फिर इसने पिचासी जोड़ा है, और आगे हम चार कम करके कितना जोड़ देंगे, इक्यासी जोड़ देंगे। और हमें किस में जोड़ना है इक्यासी, यहाँ पर एक सौ छिहत्तर में जोड़ देना है। तो एक सौ छिहत्तर प्लस इक्यासी करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा छः में एक जोड़ा सात, आठ सात पंद्रह हो जाएगा, कैरी वन यानी दो सौ संतावन। दो सौ संतावन क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आना चाहिए और यही हमारा करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आगे अगर बात करें पच्चीस नंबर की, तो दस और ग्यारह के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कब एक ही रेखा में होंगी? एक ही रेखा में होंगी मतलब एक दूसरे के विपरीत होंगी। इसके लिए आपको एक छोटा सा कंसेप्ट यूज करना है। इसका जो आंसर आएगा वो दस बजकर आएगा। प्यारे साथियों, जब कभी विपरीत की बात की जाए तो आपको बारह बटे ग्यारह का गुणा करना होता है मिनट से। अब मैं आपको बता दूं बारह बटे ग्यारह गुणा मिनट कौन से लाना है आपको, तो घड़ी में जो दस बजते हैं, घड़ी में जब दस बजते तो वहाँ कितने मिनट होते हैं, तो आप कहोगे घड़ी में दस बजते तो वहाँ पचास मिनट होते, लेकिन दस के विपरीत, दस के विपरीत बताओ मुझे घड़ी में क्या होता है, तो दस के विपरीत जो संख्या होती है घड़ी में, जैसे तीन के विपरीत नौ होता है तो दस के विपरीत क्या हो जाएगा चार। तो जब चार पर घड़ी की सुई जाती है तो वहाँ कितने मिनट होते हैं, तो चार पर जब घड़ी की सुई जाती है तो बीस मिनट होते हैं। तो आपको बारह बटे ग्यारह का गुणा बीस से कर देना है, तो बारह दूनी चौबीस यानी दो सौ चालीस बटे ग्यारह, तो ग्यारह दूनी हो जाएगा बाईस, बचेगा दो तो बीस हो जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह और उसके बाद नौ बटे ग्यारह बजे। याद रखिएगा घड़ी की दोनों सुइयां एक दूसरे के विपरीत हो जाएंगी, यानी ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथियों, ये थे पूरे पच्चीस के पच्चीस ही क्वेश्चन, जो इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको पक्का एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। तो आप पर डे इस क्लास को जरूर वॉच किया करें, और अगर आपने पिछले पार्ट नहीं देखे तो reasoning के नाम से, reasoning Delhi Police के नाम से याद रखिएगा प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, जहां जाकर आप बाकी के पार्ट भी देख सकते हैं। और प्यारे साथियों, यकीन मानेगा एग्जाम के अंदर भी इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वाले पार्ट में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।